So hey guys, welcome once again and today we will explain the movie called Texas Chainsaw Massacre. 2022 में रिलीज हुई ये एक बहुत ही horror thriller movie है और मेरे कमजोर दिल वालों से ये गुजारिश है कि आप इस मूवी को बिल्कुल भी ना देखें, क्योंकि हो सकता है इसे देखने के बाद आपके तो होश उड़ जाए। So guys, without wasting your time, bring your snacks and let's begin the explanation. इस फिल्म की शुरुआत में हमें टीवी पर एक न्यूज दिखाया जाता है जिसमें इसी फिल्म की पुरानी सीक्वेंस की कहानी बताई जा रही थी कि कैसे 18 अगस्त 1973 में पांच दोस्तों का ग्रुप टेक्सास के एक टाउन में गया था और वहां वो लोग Leatherface का शिकार हो गए। उनमें से सिर्फ एक ही लड़की जिंदा बच पाई थी जिनका नाम सैली था। दोस्तों, इस मूवी के आगे की story को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Leatherface एक दरिंदे से भी बदतर साइको किलर है जो chainsaw की मदद से बेकसूर इंसानों को बहुत ही बेरहमी से मार देता है। अब हम देखते हैं कि सैली जो उन पांच दोस्तों में से लास्ट सर्वाइवर थी वो अब काफी बूढ़ी हो चुकी है, लेकिन लेदरसा से बदला लेने की चुल उसके अंदर अभी भी बाकी थी। तो इसी के साथ हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम लीला था। वो एक गैस स्टेशन पर कुछ सामान परचेस करने गई थी और उसी के साथ वहाँ तीन लोग और आए थे जिनमें से दांते, रूथ और एक उसकी सिस्टर मेलोडी थी। वो लोग अपनी कार से टेक्सास के हॉर्लो टाउन में जाने वाले थे, जिस पर उस गैस स्टेशन का ऑनर उन लोगों से कहता है तुम लोग वहाँ जा तो रहे हो पर ध्यान रहे वहाँ जाना खतरे से खाली नहीं है। लेकिन वो लोग उसकी बातों को इग्नोर कर देते हैं। यहाँ पर हमें उन चारों के अलावा एक और आदमी को भी दिखाया जाता है जो अपने साथ गन कैरी कर रहा था और उसका नाम रिचर्ड था। फिर वो चारों रिचर्ड का मजाक उड़ाते हुए वहाँ से अपनी कार लेकर हॉर्लो सिटी की तरफ जाने लगते हैं। दरअसल दांते और मेलोडी ने एक अनडेवलप्ड टाउन खरीदा था जहाँ कोई भी नहीं रहता था, इसलिए अब वो लोग उसे ऑक्शन यानी कि नीलाम करने वाले थे। ये लोग कार से आगे बढ़ ही रहे थे कि तभी रास्ते में एक चेक पोस्ट पे उन लोगों को दो पुलिस वाले रोक लेते हैं और उनसे इंक्वायरी करते हैं, जिसके बाद उनमें से एक पुलिस वाला दांते को अपना कार्ड देता है और कहता है कि अगर अंदर टाउन में कुछ परेशानी हो तो हमें कांटेक्ट कर लेना। इसके बाद वो लोग टेक्सास के हॉर्लो टाउन में पहुंच जाते हैं जहां उन लोगों को वही रिचर्ड नाम का आदमी दिखता है और रिचर्ड एक्चुअली में दांते का ही कॉन्ट्रैक्टर था। फिर वो दोनों हैंडशेक करते हैं और वहां से आगे बढ़ते हैं। फिर दांते और मेलोडी वहां के एक घर में इंटर करते हैं जो कि उसकी ही प्रॉपर्टीज थी और तभी उन दोनों को उस घर में एक ओल्ड लेडी दिखाई देती है। वो ओल्ड लेडी उन दोनों से कहने लगती है तुम लोग हमारे घर में क्या कर रहे हो, क्या तुम लोग मेरे नए पड़ोसी हो? जिस पर दांते कहने लगता है अरे नहीं नहीं दादी माँ, ये तो हमारा ही घर है और मुझे नहीं पता था कि इस टाउन में कोई रहता भी है। वो ओल्ड लेडी उन दोनों के लिए कॉफी बनाती है और बड़े प्यार से कहती है बेटा ये घर तो मेरा ही है, मैंने तो बैंक को अपने लोन के सारे पैसे देकर इसे पूरी तरह से अपना बना लिया था और मैं काफी सालों तक यहाँ पर एक ऑर्फन भी चलाया करती थी। लेकिन दैंते को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता और वो वहाँ से उठकर गुस्से में चला जाता है। मेलोडी उस ओल्ड लेडी को समझाने की कोशिश करती है, जिस वजह से उन दोनों में बहस शुरू हो जाती है। ओल्ड लेडी की आवाज़ सुनकर वहाँ एक हत्ता खट्टा आदमी आ जाता है, जिस पर मेलोडी पूछती है कि अब ये कौन है। वो ओल्ड लेडी बताती है कि ये मेरा ऑर्फेन का आखिरी बच्चा है जो कि यहीं रहता है, और वो ओल्ड लेडी अब तक उसका ख्याल रख रही थी। वो ओल्ड लेडी उस मॉन्स्टर की तरह दिखने वाले आदमी से कहती है, बेटा यहाँ सब ठीक है, तुम अपने कमरे में जाओ, और वो ऐसा ही करता है। फिर तभी दांते बाहर से पुलिस वाले को कॉल करके वहां बुला लेता है। जब वो पुलिस वाले उस लेडी को घर खाली करने के लिए उसे फोर्सफुली बाहर निकालने लगते हैं तो उसे हार्ट अटैक आ जाता है और फिर वो लोग उसे हॉस्पिटल ले जाने के लिए एम्बुलेंस बुलाते हैं। तभी उस ऑर्फन का लास्ट स्टूडेंट उतरकर नीचे आता है और उस ओल्ड लेडी को गोद में उठाकर एम्बुलेंस में ले जाता है। फिर मेलोडी की फ्रेंड रूथ और दोनों पुलिस वाले लेडी को लेकर हॉस्पिटल जाने लगते हैं, लेकिन तभी हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही उस ओल्ड लेडी की डेथ हो जाती है। ये देखकर वो बड़ा सा आदमी रोने लगता है और वो उस लेडी को उठाने की कोशिश करता है क्योंकि वो उसे अपनी गॉड मदर समझता था। लेकिन जब वो नहीं उठती तो वहां बैठा पुलिस ऑफिसर उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है वो अब मर चुकी है। ये सुनकर वो आदमी बहुत गुस्से में आ जाता है और उस पुलिस वाले का हाथ तोड़ देता है। वो पुलिस ऑफिसर जैसे ही दूसरे हाथ से गन निकालकर उसे शूट करने की कोशिश करता है तो वो उसे जान से मार देता है और गन से निकली हुई बुलेट सीधे दूसरे पुलिस वाले को जा लगती है, जिस वजह से वो एम्बुलेंस अनबैलेंस हो जाती है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एम्बुलेंस में बैठी रूथ को जब होश आता है तो वो देखती है कि वो बड़ा सा दिखने वाला आदमी उस ओल्ड लेडी को एम्बुलेंस से बाहर ले जाकर उसके फेस से स्किन को निकाल रहा है। ये देखकर वो काफी घबरा जाती है कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। कोई उसकी मदद के लिए वहां आ सके, इसीलिए वो पुलिस वाले का रेडियो स्टेशन ऑन करके हेल्प मांगने लगती है। तभी उसकी आवाज उसी गैस स्टेशन के ऑनर तक पहुंचती है जिसे फिल्म की शुरुआत में दिखाया गया था। रूथ की बात को सुनकर गैस स्टेशन का ऑनर समझ जाता है कि वो बड़ा सा दिखने वाला आदमी कोई और नहीं बल्कि Leatherface ही है। और तभी वो आदमी ये न्यूज को 1973 वाली सीरीज की लास्ट सर्वाइवर यानी कि सैली तक पहुंचाता है। ये सुनने के बाद सैली अपने कार में बहुत सारे गन्स रखकर उससे बदला लेने निकल जाती है। इधर Leatherface उस ओल्ड लेडी के फेस स्किन को अपने फेस पर फिक्स करके रूथ को भी जान से मार देता है और उसे मारकर वो हॉर्लो टाउन की तरफ निकल जाता है। दूसरी तरफ टाउन में बहुत सारे लोग वहां के ऑक्शन में पहुंच जाते हैं और अब ऑक्शन चालू हो चुका था। तभी मेलोडी को मालूम चलता है कि वो ओल्ड लेडी मर चुकी है। ये सुनकर वो काफी दुखी होती है कि उसकी वजह से एक बेगुनाह बेकसूर की जान चली गई। फिर मेलोडी और उसकी बहन लीला टाउन से जाने वाली होती है ताकि वो लोग उस ओल्ड लेडी के मर्डर केस में ना आ जाए। वो लोग जैसे ही गाड़ी स्टार्ट करके जाने वाले होते हैं कि तभी रिचर्ड वहां पे आ जाता है और उन लोगों के सारे कार्स की चाबी ले लेता है और कहता है कि उस ओल्ड लेडी की मौत का जिम्मेदार तुम लोग ही हो और अब तुम यहाँ से बचकर भागना चाहते हो, जिस पर दैंती कहता है ये प्रॉपर्टी सच में हमारा ही है। तो रिचर्ड कहता है अच्छा तो फिर इस प्रॉपर्टीज के पेपर को दिखाओ। जिसके बाद दैंते और मेलोडी उस प्रॉपर्टीज के पेपर को ढूँढने वैन में जाते हैं, लेकिन उन्हें उस प्रॉपर्टी का पेपर नहीं मिलता। ये देखकर मेलोडी को लगता है कि वो प्रॉपर्टी सच में उस ओल्ड लेडी की ही थी और अब उन लोगों ने बहुत बड़ी गलती कर दी, जिसे चाह कर भी ठीक नहीं किया जा सकता था। वैसे दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो तो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने में उतना वक्त नहीं लगता जितना वक्त मुझे आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो बनाने में लग जाती है। फिर दैंते और मेलोडी उसी ओल्ड लेडी के घर उसकी प्रॉपर्टीज के पेपर को ढूँढने के लिए जाते हैं और फिर उन लोगों को एक छोटी सी तिजोरी में सच में उस ओल्ड लेडी की प्रॉपर्टीज का पेपर मिलता है, जिसका मतलब इन लोगों ने सच में बहुत बड़ी गलती कर दी थी। तभी वहाँ पर उन लोगों को एक आहट सुनाई देती है। दैंते उस आवाज का पीछा करते हुए किचन की तरफ जाता है, जहाँ पर वो अपने पीछे Leatherface को देखता है और वो जैसे ही पीछे मुड़ता है Leatherface उसे चॉपर से बहुत ही बुरी तरह से इंजर्ड कर देता है। ये सब देखकर मेलोडी डर के मारे एक कबर्ड में छिप जाती है और फिर Leatherface अपने पुराने अवतार में आ जाता है और अपने पुराने chainsaw को स्टार्ट करने लगता है। और फिर उनके बाहर सभी लोग वैन के अंदर चले गए थे क्योंकि बाहर बारिश होने लगी थी और इंजर्ड दैंते किसी तरह रेंग कर उस ऑर्फन से बाहर निकलता है। वहां से बाहर निकलते ही रिचर्ड और एक लड़की उसे इस हाल में देखकर दंग रह जाते हैं। दैंते उसे कुछ बता पाता कि उससे पहले उसकी मौत हो जाती है, इसीलिए रिचर्ड उस लड़के को पुलिस वाले को कॉल करने को कहता है और खुद को रेस्त्री का सैलमोन भाई समझते हुए एक छोटी सी गन को लेकर उसी ऑर्फन में चला जाता है। इसका रिजल्ट ये निकलता है कि वो दरिंदा यानी कि Leatherface उसके ऊपर भी अटैक कर देता है और उसके पैरों को हथौड़े से मार मार कर तोड़ देता है, जिस वजह से रिचर्ड वहीं जमीन पर गिर जाता है। वहाँ छुपी मेलोडी ये सब अपने आंखों से देखकर काफी डरी हुई थी। रिचर्ड अपने जेब से सारे कार्स की कीज निकालकर मेलोडी को देने लगता है ताकि वो लोग वहाँ से जिंदा बचकर निकल सके। और फिर तभी Leatherface उसी हथौड़े से मार मार कर उसके सर को खरबूजे की तरह फोड़ देता है और फिर इसी के साथ रिचर्ड भी मारा जाता है। दूसरी तरफ सैली को Texas टाउन में इंटर करते हुए उसकी नजर एम्बुलेंस पर पड़ती है जिसका एक्सीडेंट हो चुका था और फिर वो उस ओल्ड लेडी की डेड बॉडी को भी देखती है जिसकी फेस से चमड़ी उतरी हुई थी। ये देखकर सैली चाची समझ जाती है कि ये काम Leatherface का ही किया हुआ है। उधर सिटी में लीला को जब उसकी सिस्टर मेलोडी उसे कहीं भी दिखाई नहीं देती तो वो उसे ढूंढने निकल जाती है। कुछ दूर चलते ही उसकी नजर दैंते की डेड बॉडी पर पड़ती है जिसे देखकर वो दंग रह जाती है और वो भी समझ जाती है कि यहाँ कुछ गड़बड़ है।
अंदर मेलोडी किसी तरह कार की चाबी लेकर ऑर्फेनेज से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन अनलकली तभी Leatherface उसे भागते हुए देख लेता है और उसे अपने हैमर से दे मारता है, जिससे मेलोडी वहां के बेसमेंट में जा गिरती है। जिसके बाद Leatherface मेलोडी के टुकड़े करने के लिए अपने chainsaw को स्टार्ट करता है, जो कि सुनने में बहुत ही इरिटेटिंग और खतरनाक साउंड था। मेलोडी बेसमेंट के अंदर से ही वहां से भागने की कोशिश करती है और Leatherface अपने chainsaw से बार-बार मेलोडी के ऊपर अटैक करता है। मेलोडी अपनी सांसें रोककर उसी बेसमेंट में छुपी हुई थी, लेकिन तभी लीला वहां आती है और वहां के विंडोज को तोड़कर उसे वहां से भागने में उसकी मदद करती है। दोनों बहनें अपनी जान बचाकर वहां से भागने की कोशिश करती है और जाकर वैन के ड्राइवर को की दे देती है और कहती है, फौरन यहाँ से निकलो वरना सभी लोग मारे जाओगे। वो बस ड्राइवर वैन को स्टार्ट करके वहां से भाग पाता कि उससे पहले Leatherface उस वैन में आ जाता है। लेकिन सबसे फनी बात तो ये थी कि वैन में मौजूद सारे बेवकूफ लोग जो ऑक्शन में आए थे, वो लोग वहां से भागने और उसके ऊपर हमला करने के बजाय उसका फोटो लेने लग जाते हैं, जैसे मानो कि Leatherface किसी फैंसी ड्रेस पार्टी में आया हो।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
उनमें से एक बंदा जो खुद को बहुत बड़ा सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर समझ रहा था, वो उस मोमेंट को सोशल मीडिया पर लाइव कर देता है, जिसमें उसे एक मिनट में एक हजार लाइक मिल चुके थे। वैसे गाइज मेरी इस वीडियो में आप लोग एटलीस्ट टेन के लाइक्स तो दे ही सकते हो। तो
लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। जाना चाहिए।
उन सभी के बचकाने हरकत के बाद वही हुआ जिसके वो लोग हकदार थे। Leatherface अपनी chainsaw को स्टार्ट करके एक के बाद एक सभी को मौत के घाट उतार देता है। अब बारी थी लीला और मेलोडी की, क्योंकि वो लोग वैन के पीछे वाले केबिन में थे। Leatherface उन दोनों तक पहुंचता कि उससे पहले वो दोनों वैन के विंडोज से भाग निकलती है और तभी वहां पर एक कार की एंट्री होती है, जिनमें कोई और नहीं बल्कि सैली चाची थी, जो कि इस उम्र में भी Leatherface से बदला लेने आई थी। वो लीला और मेलोडी को कार में छिपने को कहती है और खुद Leatherface से फाइट करने अकेली निकल जाती है। और फिर सैली का सामना Leatherface से 48 साल के बाद एक बार फिर से होता है। सैली Leatherface से कहती है, क्या मैं तुम्हें याद हूँ? जिस पर Leatherface कुछ भी नहीं बोलता। सैली उसे बताती है कि मैं वही हूँ जिसे तुम पिछली बार नहीं मार पाए थे। फिर Leatherface सैली के हाथों में शॉटगन देखकर भागने लगता है, लेकिन Leatherface एक बार फिर से अपनी chainsaw के साथ वापस वहां आता है, यानी कि वो भागा नहीं था, वो तो अपना औजार लेने गया था। जिसके बाद सैली और Leatherface में फाइट शुरू हो जाती है, लेकिन सैली की हड्डियों में जान नहीं होने की वजह से उस फाइट का रिजल्ट ये आता है कि Leatherface सैली को अपनी chainsaw की हेल्प से बहुत भयानक तरीके से जख्मी कर देता है। वहां मौजूद लीला और मेलोडी सैली के कार को लेकर भागने की कोशिश करती है, लेकिन तभी Leatherface chainsaw से उसके ऊपर अटैक कर देता है। इसके बावजूद भी मेलोडी उस कार से भागने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता और उसकी कार की एक्सीडेंट हो जाती है। मेलोडी लीला से कहती है, तुम फौरन यहाँ से भाग जाओ, तुम एक स्ट्रांग लड़की हो, मैं इसे रोकने की कोशिश करती हूँ क्योंकि ये सब मेरे वजह से हुआ है, अगर जिंदा बच गए तो फिर जरूर मिलेंगे। मेलोडी Leatherface से कहती है, प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे नहीं पता था कि वो ऑर्फेन उसी लेडी का था, और वो उससे अपनी जान की भीख मांगने लगती है। लेकिन क्या फायदा, अपना विलन तो ठहरा भला सख्त लौंडा। वो अपनी chainsaw को स्टार्ट करता है और मेलोडी के ऊपर फिर से अटैक करने लगता है। तभी दूसरी तरफ से लीला भी एक शॉटगन लेकर वहां आ जाती है और जोर से चिल्लाती है, ओए Leatherface, जिसके बाद Leatherface उसकी तरफ बढ़ने लगता है और जैसे ही लीला उसे गन से शूट करने की कोशिश करती है उसका गन जैम हो जाता है और फिर Leatherface उसकी जान लेने के लिए उसके पीछे भागने लगता है। भागते भागते लीला जमीन पर गिर जाती है और फिर जैसे ही Leatherface उसे chainsaw से मारने वाला था कि तभी पीछे से सैली उसे शॉटगन से शूट करती है क्योंकि उसमें अभी भी थोड़ी बहुत जान बाकी थी। बुलेट लगते ही Leatherface ऑर्फन के अंदर भाग जाता है और फिर लीला सैली से शॉटगन लेकर ऑर्फन के अंदर चली जाती है और उन दोनों में एक बार फिर से फाइट शुरू होती है, जिसके बाद लीला Leatherface के फेस पर उसी के chainsaw से अटैक कर देती है, जिस वजह से Leatherface वहीं पानी में गिरकर मर जाता है। फिर मेलोडी वहां आती है और लीला को हक करती है और दोनों चैन की सांस लेती है। लेकिन दोस्तों फिल्म यहीं पर खत्म नहीं होता। जब सुबह होती है तो मेलोडी और लीला दोनों अपने टेस्ला कार से अपने घर की तरफ जाने के लिए खुशी खुशी वहां से निकलती है। तभी एक बार फिर से Leatherface वहां पर आ जाता है, यानी कि वो ढीठ अभी भी जिंदा था और फिर वो मेलोडी को घसीट कर कार से बाहर निकालता है। लीला अपनी बहन के लिए चीखती चिल्लाती रह जाती है, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होता और फिर at the end Leatherface Melody को सर को chainsaw से काट कर धड़ से अलग कर देता है और इसी के साथ लीला अब इस सीरीज की लास्ट सर्वाइवर बच जाती है, जिसे ऑटो पायलट कार वहां से लेकर निकल जाती है। दोस्तों वैसे इस मूवी के और भी बहुत से सीरीज बहुत पहले ही आ चुके थे। अगर आपको मेरी ये explaination अच्छी लगी तो comment करके जरूर बताना, ताकि मैं आप लोगों के लिए बाकी के पार्ट्स को भी एक्सप्लेन कर सकूं। फिर मिलता हूं किसी और मूवी की explaination के साथ। नए व्यूअर्स से ये गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में मौजूद बेल आइकन।